पॉस्बाइट की खबरी लगातार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और पैल आइकॉन को दबाएं इस खबर के प्राय जग है जैना जुएलर्स आबुलेन मेरत दिल्ली के मुख्य मंत्री अरविंद केजरिवाल ने सिंगापूर दौरे की अनुमती मिलने में हो रही देरी को ले करके के इन सरकार पर निशाना साधा है अर्विंद केज़वाल ने साब पूछा है कि क्या वह कोई अपराधी है जो उन्हें सिंगापूर जाने की अनुमती नहीं दी जा रही है इसके पीछे उन्होंने राजनिती बताते हुए कहा कि एक चुनाववा मुख्य मत्री विदेश क्यों नहीं जा सकता केज़वाल ने कहा कि सिंगापूर सरकार ने दिल्ली मॉडल प्रस्तुत करने के लिए उन्हें विशेश तोर पर बुलाया है दुनिया भर के लोग दिल्ली मॉडल के बारे में सुनेंगे तो इस देश का ही नाम रोशन होगा देखें क्या कहा अर्विन के जिवाल ने देखें मैं कोई अपराधी तो हूँ नहीं और एक चुनावा मुख्य मंत्री हूँ इस देश का स्वतंत्र आजाद नागरिकों सो मुझे वहाँ जाने से क्यों रोका जा रहा है मेरी समझ के बाहर है और मैं समझता हूँ कि वहाँ पे दुनिया भर के बहुत बड़े बड़े नेता आ रहे हैं सिंगापूर में और सिंगापूर की सरकार ने स्पेशली मुझे बुलाया है दिल्ली में शिक्षा और स्वास्त के उपर जो क्रांती हुई है और दिल्ली में अलग अलग शित्रों में जो तरक्की हुई है दिल्ली मॉडल के बारे में वहाँ पे प्रस्तुत करने के लिए तो पूरी दुनिया के लीडर्स जो हैं वो दिल्ली मॉडल के बारे में सुनेंगे और तो ये इससे देश का गौरव बढ़ेगा इससे देश का नाम होगा दिल्ली मॉडल की चर्चा आप लोग जानते हैं पूरी दुनिया में हो रही है जब टरंप साब आये थे उनकी वाइफ मिलेनिया टरंप ने भी दिल्ली के स्कूलों के बारे में सुना था वो दिल्ली के स्कूल देखने गई उसके बाद उन्होंने दिल्ली की शिक्षा करांती के बारे में काफी तारीफ की उसके पहले नौर्वे की पूर्व प्रधानमंत्री दिल्ली के महला क्लिनिक देखने के लिए आई यूनाइटेड नेशन्स के पूर्व महासचिव बान की मून साहब वो दिल्ली के महला क्लिनिक देखने के लिए यह तो देश के लिए गर्व की बात है, अच्छी बात है, हमें इस किसम की उसको और एंकरेज करना चाहिए, तो मैं समझता हूं कि केंदर सरकार को ऐसी चीज़ों को रोकना नीची है, यह अच्छी बात नहीं है, जाहिर दोर पे राजनीती है और इसके अलावा कोई कारण त किसी तरह की रोकनी है, एक आम नागरिक भी तो बाहर जाने के लिए स्वतंत्र है, तो फिर अर्विंद केजरिवाल क्यों नहीं जा सकता, चुना वह मुख्यमंत्री क्यों नहीं जा सकता, और मैं जिस काम के लिए जा रहा हूं, मैं तो वैसे विदेशों में जादा नहीं मैं तो वैसे बहुत कम जाता हूं, पुछले 5-7 साल से जबसे मैं बना हूं, मुझे लगता है एक दो विजिट्स को छोड़के मैं गया ही नहीं हूं, लेकिन जब देश की बात आती है, देश का नाम रोशन होने जा रहा है, देश की तरक्की की बात हो रही है, दुनिया द देश की बात कर रही है, तब तो मुझे लगता है कि हमें अपने पार्टी भाजी वाली राजनीती छोड़के सबको एक साथ होके, एक जुट होके देश की तरक्की की बात कर रही है, इस खावर में फिलाल एक नहीं, आप देखतरी है फास्पार्ट.वे, नमस्कार